दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, दो तीन बार बोलो याद हो जाएगा। तो आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग जानने वाले हैं समचतुर्भुज क्या है, समचतुर्भुज के में शीर्ष क्या होता है, विकर्ण क्या होता है, समचतुर्भुज के विकर्ण समद्विभाजित करते हैं या नहीं करते हैं, ठीक है ना। विकर्ण तथा भुजा में क्या संबंध होता है, बिल्कुल जीरो से लेकर हीरो तक, ठीक है ना, बिल्कुल जीरो से लेकर हीरो तक आज समचतुर्भुज के बारे में जानने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखो, ठीक है ना। तो सब तो यहाँ पे आओ, यहाँ पे देखो, यहाँ पे सबसे पहले समझो समचतुर्भुज जो शब्द लिखा है समचतुर्भुज, इसका आखिर मतलब क्या है, ठीक है ना। अगर हिंदी मीडियम वाले हो तो बढ़िया समझ जाओगे। समचतुर्भुज, चतुर्भुज का मतलब क्या होता है, जिसमें चार गो भुजा हो। चतुर्भुज का मतलब क्या होता है, जिसमें चार भुजा हो। चतुर मतलब चार, भुज मतलब भुजा, जिसमें चार भुजा हो, आकृति बंद हो, वही चतुर्भुज होगा, ठीक है ना। जिसमें भुजा चार हो, आकृति बंद हो, वही क्या होगा, चतुर्भुज होगा। और यहां पर लिखिए चतुर्भुज मतलब इतना तो समझ आ गया, चतुर्भुज मतलब चार भुजा हो, चार भुजा हो। सम मतलब सम पहले लिखा है, सम का मतलब क्या है बाबू, सम का मतलब समान, सम का मतलब समान, मतलब चतुर्भुज में चारों भुजा क्या हो, समान हो, तो वह क्या कहलाएगा, सम चतुर्भुज कहलाएगा। अब वर्ग पढ़े हो ना, वर्ग की चारों भुजा बराबर होता है, तो वर्ग भी क्या है, एक प्रकार का सम चतुर्भुज है। वर्ग क्या है, एक प्रकार का सम चतुर्भुज है, ठीक है ना, क्योंकि वर्ग की चारों भुजा बराबर होता है। तो याद करके रखना, वर्ग भी क्या है, एक प्रकार का सम चतुर्भुज है, वर्ग क्या है, एक प्रकार का सम चतुर्भुज है, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे, अब तो तुम लोग समझ गए कि सम चतुर्भुज क्या है, जिसकी चारों भुजा कैसी हो, बराबर हो, चारों भुजा कैसी हो, बराबर हो। अब देखो यहाँ पे ये वाला कोना दिख रहा है ना, ये कोना, इसे बोलते हैं शीर्ष। क्या बोलते हैं, शीर्ष। ये वाला कोना को क्या बोलते हैं बाबू, शीर्ष बोलते हैं, ठीक है ना। आमने सामने वाले शीर्ष को जब मिलाओगे इसे विकर्ण कहा जाता है। आमने सामने वाले शीर्ष को ऐसे मिला दो, इसे क्या बोलेंगे, विकर्ण, विकर्ण, डायगोनल। क्या बोलते हैं, विकर्ण, डायगोनल। ये बताओ, तो फिर से देखो ये शीर्ष है, ये शीर्ष है, फिर इसको भी मिला दो ना बाबू, ऐसे मिला दिए ना, तो इसे भी क्या बोलते हैं, विकर्ण। ये भी क्या होगा, विकर्ण होगा ना, तो ये भी क्या है, विकर्ण। क्या है, विकर्ण। अब देखो यहाँ पे समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालते कैसे हैं, समझिए। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, देखो यहाँ पे बराबर क्या होगा, दोनों विकर्णों का गुणनफल, दोनों विकर्णों का गुणनफल। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले फार्मूला लिख देता हूं, उसके बाद से समझाता हूं। विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल बटे में क्या, दो।
बटा का मतलब भाग होता है ना। सबसे पहले देखो और सवाल समझो ना, सवाल से बढ़िया समझ आ जाएगा। देखो एक समचतुर्भुज है जिसमें एक विकर्ण आठ है, दूसरा विकर्ण कितना है दस सेंटीमीटर है। पहला विकर्ण आठ सेंटीमीटर है, दूसरा विकर्ण दस सेंटीमीटर है विकर्ण, ठीक है ना। बोला है इसका क्षेत्रफल क्या होगा। एक समचतुर्भुज जिसका पहला विकर्ण आठ सेंटीमीटर, दूसरा विकर्ण दस सेंटीमीटर है, बोला है बाबू क्षेत्रफल निकाल दीजिए, कुछ नहीं करना है। विकर्णों का गुणनफल, दो गो विकर्ण है दोनों का गुणा करो। विकर्णों का गुणनफल मतलब यही होता है कि दोनों विकर्ण का गुणा कीजिए। तो आठ है दस है तो दोनों का गुणा करो ना, तो बीच में गुणा लगा दिए, बटे में क्या मतलब दो से भाग देना है। तो दो से आठ कितनी बार में कट जाएगा, चार बार में। तो क्या बचा चार और दस, तो चार और दस गुणा करो, दस चौका कितना होता है चालीस, दस चौका कितना होगा चालीस। इसीलिए इसका क्षेत्रफल कितना होगा चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना हो जाएगा चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो याद कर लो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या है, कैसे निकालते हैं। अगर दोनों विकर्ण दिया है तो दोनों विकर्ण का गुणा करेंगे, दो से भाग भाग देंगे, यही ना। अगर मान लो ऐसे ही एक समचतुर्भुज जिसके विकर्ण जिसके विकर्ण कितना है क्रमशः दस सेंटीमीटर तथा बारह सेंटीमीटर है, उसका क्षेत्रफल पूछा है। जल्दी बताओ, दस में बारह से गुणा करो ना एक सौ बीस न, बताओ दस में जब बारह से गुणा करोगे एक सौ बीस ना, अरे एक सौ बीस में दो से भाग दो तो साठ होगा, तो साठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, दो तीन बार बोलो याद हो जाएगा, ठीक है ना। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो। ऐसे भी बोलते रहो, केवल देखो मत बोलो, याद करना है तो विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, विकर्णों का गुणनफल बटे में दो, तो ऐसे निकालते हैं समचतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे, अब देखो अगर मान लो पूछ दे समचतुर्भुज का परिमाप क्या होता है, परिमाप कैसे निकालते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए समचतुर्भुज का परिमाप क्या जी, परिमाप। तो देखो यहाँ पे परि मतलब यहाँ पर देखो, यहाँ पर शब्द परी लिखा है, यहाँ पर परी मतलब उड़ने वाली परी नहीं, परी मतलब होता है बाहर वाला, परी का मतलब क्या होता है बाहर वाला, माप मतलब जितना भी माप दिया है बाहर वाला सभी माप को जोड़ दो, वही क्या होगा परिमाप होगा। क्या होगा परिमाप होगा। सवाल के माध्यम से समझते हैं। एक समचतुर्भुज जिसकी भुजा पांच सेंटीमीटर है, यहां पर समझो ना, एक समचतुर्भुज जिसकी भुजा पांच सेंटीमीटर है, अगर एक पांच सेंटीमीटर है तो बाकी सभी पांच सेंटीमीटर होगा। क्यों? क्योंकि समचतुर्भुज में चारों क्या होता है बराबर होता है। तो ये पांच, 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 ये पांच। तो बोला है इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। तो परिमाप क्या होता है बाबू, परिमाप मतलब होता है चारों को जोड़ दो, तो पांच पांच दस, दस पांच पंद्रह, पंद्रह पांच बीस, तो कितना हो जाएगा बीस सेंटीमीटर। कितना हो जाएगा बीस सेंटीमीटर। तो परिमाप के लिए कोई फार्मूला नहीं याद किया जाता है। परिमाप का मतलब यही होता है कि बाहर वाला सभी का योग, आकृति कोई भी हो, कैसा भी चतुर्भुज हो, चाहे त्रिभुज हो, ठीक है ना, सभी भुजाओं को जोड़ दिया जाता है, परिमाप निकल जाता है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे, अब क्या करना है आपको, एक कॉन्सेप्ट और बिल्कुल याद करके रखना है, ठीक है ना, बिल्कुल याद करके रखना है। देखिए यहाँ पे अगर मान लो कि यहाँ पर एक sam chaturbhuj है, क्या है, sam chaturbhuj है, और इसमें एक जो विकर्ण है वह है डी वन। डी वन का मतलब क्या है, डायगोनल, क्या है, डी वन। अगर दूसरा विकर्ण क्या है, डी टू है, क्या है, डी टू है। तो हमेशा याद कर, याद करके रखना, किसी भी sam chaturbhuj में विकर्ण क्या करते हैं, एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं। मतलब देखो ये विकर्ण यहां पर आया, यह विकर्ण यहां पर आया, समझो ना, यह विकर्ण यहां पर, यह विकर्ण यहां पे, तो दोनों के बीच का कोण कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तो ये बताओ, तो ये भी कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, ठीक है ना। तो आपको यही याद करना है कि sam chaturbhuj में विकर्ण क्या करते हैं, एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटते हैं। पहले का तो यही याद करके रखो, ठीक है ना। तो देखो 90 डिग्री को समकोण बोलते हैं ना, बताइए, 90 डिग्री को समकोण बोलते हैं ना, तो इसलिए sam chaturbhuj के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं, ऐसे भी बोल सकते हो, ठीक है ना। अब समझिए यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे, <clears throat> अब देखो, अब अब दूसरा बात यह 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 याद करके रखना है कि sam chaturbhuj के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। सम का मतलब समान, द्वि मतलब दो, भाजित मतलब भागों में बांटना। समद्विभाजित का मतलब क्या होता है, एक दूसरे को समान दो भागों में बांटते हैं। इसका मतलब नहीं समझ आया ना, तो देखो यहाँ पे अगर मान लो यह विकर्ण आठ है तो यहां से लेकर यहां तक चार हो जाएगा, यहां से लेकर यहां तक चार हो जाएगा। इसका मतलब यही है, यहां से लेकर यहां तक चार हो जाएगा, यहां से लेकर यहां तक चार हो जाएगा। अगर यह दस है तो यहां से लेकर यहां तक पांच हो जाएगा, यहां से लेकर यहां तक पांच हो जाएगा। मतलब दो बराबर भागों में बांट देना। समद्विभाजित का मतलब यही हो, दो बराबर भागों में बांट देना, ठीक है ना। तो अगर मान लो, देखो अगर मान लो इसकी भुजा ए है, क्या है, ए, और एक विकर्ण कितना है, डी वन है, मतलब डायगोनल, और दूसरा विकर्ण क्या है, डी टू है। तो आपको एक संबंध बिल्कुल याद करके रखना है, चार ए स्क्वायर बराबर डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, यह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चार ए स्क्वायर बराबर डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, चार ए स्क्वायर बराबर डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, ठीक है ना। तो ये वाला इंपॉर्टेंट है, देखो यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पर ए क्या है बाबू, ए भुजा है, ए क्या है, भुजा है। डी वन क्या है, पहल का विकर्ण, डी वन क्या है, पहल का विकर्ण, डी टू क्या है, दूसरा विकर्ण, ठीक है ना। सवाल के माध्यम से समझिए, देखो यहाँ पे अगर मान लो कि दिया है एक sam chaturbhuj, एक sam chaturbhuj, sam chaturbhuj है जिसका एक विकर्ण कितना है, आठ है, दूसरा विकर्ण कितना है, छह है, इसका भुजा पूछा है। इसका मतलब तुम लोग क्या बोलोगे, जो डी वन का मान कितना है, आठ दिया है, डी टू का मान कितना है, छह दिया है, ए का मान पूछा है, भुजा ए नौ। तो देखो यहाँ पे फार्मूला क्या है, चार ए स्क्वायर बराबर डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, यही ना। तो यहाँ पर समझ लेते हैं, देखो यहाँ पे चार ए स्क्वायर बराबर में डी वन का स्क्वायर, तो डी वन आठ है, आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ, क्योंकि आठ गुणे आठ चौंसठ होगा, प्लस डी टू का स्क्वायर, डी टू कितना है छः है, छः का स्क्वायर करो कितना होगा छत्तीस होगा। तो देखो यहाँ पे दोनों को जोड़ोगे सौ आएगा, चार ए स्क्वायर बराबर सौ आएगा। अरे देखो यहाँ पे चार गुणा में इधर गए तो भाग में, तो चार से कितनी बार में कटेगा पच्चीस बार में, कितनी बार में पच्चीस बार में। तो ए स्क्वायर का मान कितना आएगा पच्चीस आएगा, कितना आएगा पच्चीस। तो ए स्क्वायर पच्चीस किसका स्क्वायर है पाँच का स्क्वायर है, तो स्क्वायर से स्क्वायर कटा, ए का मान कितना हो गया पाँच, ए का मान कितना हो जाएगा पाँच। तो भुजा कितना हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर, भुजा कितना होगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो देखो समचतुर्भुज के बारे में आपको यही याद करना है कि समचतुर्भुज में चारों भुजा बराबर होता है, समचतुर्भुज में चारों भुजा बराबर होता है, ठीक है ना। और वर्ग भी क्या है एक प्रकार का समचतुर्भुज है, लेकिन वह एक ऐसा समचतुर्भुज है जिसमें प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री हो जाता है, ठीक है ना। तो वर्ग भी क्या है एक प्रकार का समचतुर्भुज है। और समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर काटते हैं, दो तीन बार बोलते रहो हमारे साथ, समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे के नब्बे डिग्री पर काटते हैं, ठीक है। तो समचतुर्भुज के विकर्ण क्या करते हैं एक दूसरे को समद्विभाजित भी करते हैं। और क्षेत्रफल कैसे निकलता है, अगर विकर्ण दिया है, अगर विकर्ण दिया है तो दोनों विकर्ण का गुणा करके दो से भाग दो, दोनों विकर्ण का गुणा कर लो और दो से भाग दे दो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर मान लो उसके बाद से ये वाला याद करना है आपको, चार ए स्क्वायर बराबर डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, चार ए स्क्वायर बराबर डी वन का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर। डी वन क्या है पहल का विकर्ण है, डी टू क्या है दूसरा विकर्ण है, ए क्या है भुजा है।